हेलो फेंट्स आप सब कैसे आज के इस वीडियों बताने वाले हैं E, M, RS, TGT और PZT के जो भी कैंडिडेट हैं वो एडिमिट कार्ड कैसे डंग्लोड करेंगे इस वीडियो में स्टेप बाइस टेप करके बिल्कुली डेरेक्ट लिंक से आप सभी को एडिमिट कार्ड चेक करना बताने वाले हैं तो सिंपले आप सभी इस वीडियो के अंतक बने रही हैं तो चलिए इस वीडियो को सुरू करने हैं तो एडिमिट कार्ड को चेक करने के लिए आप सभी को अपने मुबाइल फोन में किसी भी ब्राउजर को उपन कर देना है फिर सिंप्ली सॉर्च बार पराना और यहां पराने के बाद वेबसाइट को कुछ इस प्रकार से टाइप करना इसमें आप सभी को टाइप करना e mrs admit card इतना टाइप करने के बाद तन सौर्च करदेनी है तो जैसे इतना टाइप करके सौर्च करेंगे तो होगा यह कि यहां पर डाइडेक्ट लिंक से Officially website के साथ साथ आप से भी को update भी देखने को मिल जा रही है EMRS Admit Card 2023 TZT-PZT Halty का download link Simply इस update पे click कर देना है और इस update को open कर देना है So finally update यहाँ पर direct link से open हो चुका है इसके इनको scroll करेंगे ना तो सबसे पहले यहाँ पर overview का section देखने को मिल रहा है जिसमें आप सभी का examination date देखने को मिल जा रहा है जो कि 7, 8 और 9 October को conduct करा जाएगा इसके इनको scroll करना है और admit card को check करने के लिए आने है आप सभी को यहाँ पर admit card 2023 link के नीचे देन यहाँ पर आने के बाद आपको show कर रहा है EMRS TZT-PZT admit card 2023 इसके सामने simply यहाँ पर get admit card here का link देखने को मिल रहा है मात्र आप सभी इस link पर क्लिक करके यहाँ से admit card को check कर सकते हैं बट अभी admit card release नहीं करा गया जैसे release करा जाता मात्र यहाँ से आप सभी admit का download कर सकते हैं वीडियो देखने के लिए धन्यवाद